आपने अक्सर देखा होगा कि कई बार हमारा चहरा काफी ज्यादा थका थका सा दिखाई देता है और उसी थकान की वज़े से हमारे चहरे का गोरापन भी गवायब हो जाता है जिसके लिए हमें इंस्टेंट किसी ऐसी चीज की जरत पढ़ती है जो हमारे चहरे को तुरंट सही तरीके से रिचार्ज कर दे और हमारे गोरे पन को भी वापस लोटा दे आईए जानते हैं आज आसान से कुछ ऐसे स्टेप्स के बारे हो जो चहरे को बहुत अच्छे तरीके से रिचार्ज करके गोरे पन को तुरंट दे सकते हैं स्टेप वन है CTM यानि की क्लेंजिंग, टोनिंग और मॉस्टराइजिंग क्लेंजर, टोनर और मॉस्टराइजर आप घर पर भी बना सकते हैं मेरी बहुत सारी वीडियो में मैंने आपको बताया है कि आप कैसे बना सकते हैं या फिर बाजार से किसी हारबर, क्लेंजर, टोनर और मॉस्टिराइजर को खरीच सकते हैं ये मंत्रे आपकी तवचा को खूबसूरत बनाने के लिए सबसे पहला मंत्र है दोस्तो अगर आप चाहते हैं कि आपकी तवचा अच्छी और सुन्दर दिखाए दे और जरा सी देर में आपके चहरे से काला पंदूर हो जाए तो आप संत्रे और नीमू को एक साथ मिक्स करके अपने चहरे पर लगा सकते हैं संत्रे के रस के अंदर नीमू के रस को मिक्स करिए आप चाहें तो इसमें bleaching agent को मिलाने के लिए शहत का प्रयोग कर सकते हैं शहत को इसके अंदर mix करें और एक face pack करें चहरे पर लगाकर इसे 15 मिनट के लिए सूखने दीजे और उसके बाद चहरे को wash कर लिजे ऐसा करने से आपकी तुचा काफी हद तक गोरी हो जाएगी सो दोस्तों ये है आसान से तरीके अपनी तुचा को जट से गोरा करने के लिए इन दोनों उसको को ज़रूर आजमाईए मेरी beauty और health से related वीडियोज को देखने के लिए YouTube पर like, share और subscribe कीजे